Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 16 फरवरी 2021 के DAINIK JAGRAN के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी मोटिवेशनल लाइन को देख लेते हैं कि एक बार डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से एक स्टूडेंट ने पूछा कि sir what is the most easy and most difficult thing in life, यानी कि सबसे सरल और सबसे कठिन चीज़ जो दुनिया में है वो क्या है। तो उन्होंने रिप्लाई दिया कि mistakes easy to जज व्हेन अदर्स डू इट, यानी जब दूसरे गलती करते हैं तो उस गलती को निकालना सबसे आसान काम, काम होता है। और difficult, difficult to realise when we do it, और सबसे कठिन काम तब हो जाता है जब वही गलती हम करते हैं और हमें रियलाइज़ करना हो। तो यानी कि दूसरों में गलती निकालना बहुत आसान है और अपनी गलतियों को, अपनी कमी को निकालना सबसे कठिन काम है। अगर वो, अ, आपका जो साथ में पढ़ने वाला है अगर वो कम घंटे पढ़ता है तो आप उसमें तो कमी निकाल देंगे, लेकिन आप कितने घंटे पढ़ रहे हैं इसके बारे में आप विचार नहीं करेंगे। इसलिए दूसरों में कमी निकालने से बेहतर है कि आप अपने अंदर जो कमी है उसको दूर करिए। अब आज के न्यूज़पेपर को शुरू करते हैं। सबसे पहले नेशनल न्यूज़, दो नेशनल न्यूज़ है हमारी। पहली न्यूज़ है निजीकरण के लिए चार बैंकों का प्रारंभिक चयन। जैसा कि इस बार बजट में निर-, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा दो बैंक और एक बीमा कंपनी को बताया गया था, लेकिन अब चार बैंकों के निजीकरण की बात चल रही है और ऐसा होगा भी। और दूसरी न्यूज़ है कि फिंगर फू-, यहाँ पर फिंगर फूड नहीं होगा, फिंगर फोर से पीछे हट रही चीनी सेना। तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं कि निजीकरण के लिए चार बैंकों का प्रारंभिक चयन कर लिया गया है। अब ये चार बैंक कौन-कौन से हैं? सरकार ने निजीकरण को प्रारंभिक रूप से चार माध्यम, अ, मध्यम आकार के बैंकों का चयन किया है। इनमें bank of Maharashtra, bank of India, Indian Overseas Bank व सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। अगले वित्त वर्ष के लिए इस बार के बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा था कि सरकार अपने स्वामित्व वाले दो छोटे बैंकों व एक बीमा कंपनी का निजीकरण कर रही है। बड़े सरकारी बैंक के प्रभुत्व वाले भारतीय सेक-, बैंकिंग सेक्टर में निजीकरण जैसा कोई भी फैसला राजनीतिक रूप से जोखिम भरा हो सकता है, क्योंकि इसमें देखिए जोखिम भरा इसलिए हो सकता है क्योंकि, अ, ऐसे निर्णयों से सरकार पलट भी जाती है। निजीकरण की सूरत में इनमें से अधिकांश के बेरोजगार हो जाने का जोखिम बना हुआ है। अब जो इसके इम-, एसोसिएशंस हैं वो तो विरोध करेंगे ही आने वाले दिनों में, लेकिन ये जो निजीकरण है एक तरीके से सही भी है कि क्योंकि जो ये चार छोटे बैंक हैं इसमें हमें ये हमेशा, अ, लॉस में रहते हैं और इसमें हर बार सरकार को किसी न किसी तरीके से पूंजी डालकर इसको सुचारू रूप से चलाना पड़ता है। अब इसमें दो बैंकों की बात की गई थी, लेकिन अब चार बैंक सामने आ रहे हैं। आगे आने वाले समय में अब निजीकरण की तरफ भाजपा सरकार या केंद्र सरकार बढ़ रही है, ये आपको मानना पड़ेगा।
दूसरी न्यूज़ है, फिंगर फोर से पीछे हट रही चीनी सेना। चीन की सेना ने पेंगोंग झील के उत्तरी तट पर फिंगर फोर क्षेत्र को खाली करना शुरू कर दिया है। उसने इस क्षेत्र में किए गए निर्माण को ध्वस्त करना शुरू कर दिया है। चीनी सेना के पीछे हटने की कवायद भारत और चीन के बीच हुए समझौते के अनुसार हो रही है। इस क्षेत्र में चीन की सेना ने पिछले साल घुसपैठ कर यथास्थिति बदल दी थी। दोनों देशों के बीच सेनाएँ पीछे करने पर जो सहमति बनी है, उसके अनुसार चीन को फिंगर एट के आगे सिरीजाप चौकी पर अपनी फौज को ले जाना है, जबकि भारत को फिंगर टू थ्री के बीच अपनी चौकी पर धन सिंह थापा पर लौटना है। कई सालों से यही भारत की अग्रिम चौकी है। साथ ही दोनों देशों की सेनाएँ गश्त और अन्य गतिविधियाँ अस्थायी तौर पर बंद रखेंगी। पेंगोंग झील के किनारे पहाड़ की आकृति उंगलियों की तरह दिखती है, इसलिए इन्हें फिंगर कहा जाता है। भारत जहाँ फिंगर एट तक अपने क्षेत्र का दावा करता है, वहीं चीन ने फिंगर फोर तक दावा का विवाद पैदा कर दिया है। अब है इंटरनेशनल न्यूज़। इंटरनेशनल न्यूज़ में एक न्यूज़ है कि म्यांमार में सैन्य शासन अब सख्ती पर उतारू। आपको पता होगा कि म्यांमार में जो सैन्य तख्ता पलट हुआ है, आंग सान सूकी को बंदी बना लिया गया है और अब वहाँ पर एक तरीके से दमन चक्र चलाया जा रहा है, जो विरोध उठ रहा है उसको भी अब खत्म किया जा रहा है। म्यांमार में कोर्ट की अनुमति पर ही छापेमारी और गिरफ्तारी का कानून निलंबित करने के बाद सैन्य प्रशासन अब विरोध प्रदर्शनों के दमन पर उतारू हो गया है। सोमवार को देश में कई जगह प्रदर्शनकारियों पर रबड़ बुलेट चलाई गई और लाठीचार्ज किया गया। कुछ लोगों को गिरफ्तार किए जाने की भी सूचना है। देश के दूसरे बड़े शहर मांडले में म्यांमार इकोनॉमिक बैंक के सामने सैन्य शासन के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे एक हज़ार से ज़्यादा लोगों पर कार्रवाई के लिए सुरक्षाकर्मी पहुँचे। उन्होंने ट्रक से उतरते ही लोगों पर रबड़ बुलेट मारनी शुरू कर दी। अब देखिए, अभी तो ये हो रहा था कि बैंकों ने भी पूरी तरीके से अपना परिचालन बंद कर दिया था, तो एटीएम के सामने जो शुरुआत में एटीएम के सामने खूब लाइनें लगी, लोग करेंसी निकाल रहे थे, क्योंकि अब आगे आने वाले समय में क्या होगा ऐसा अभी तक अभी तक कोई भी सूचना नहीं है। म्यांमार पूरी तरीके से ठप पड़ा हुआ है। दूसरे देश अब इस पर प्रतिबंध भी लगा रहे हैं। अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस, जापान, कई देश अब इसमें प्रतिबंध लगाने की पूरी तैयारी कर चुके हैं। नेक्स्ट पेज है बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में दो न्यूज़ हैं। पहली न्यूज़ है कि उत्पादित वस्तुओं ने बढ़ाई थोक महंगाई और दूसरी न्यूज़ है कि निर्यात में छः फीसदी वृद्धि, व्यापार घाटा हुआ कम। तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। उत्पादित वस्तुओं की कीमतों में बढ़ोतरी का असर थोक महंगाई दर पर दिखा है। इस वर्ष जनवरी में थोक मूल्य आधारित महंगाई दर बढ़कर दो दशमलव जीरो तीन फीसदी हो गई है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार जनवरी में खाद्य पदार्थों की कीमतों में नरमी दिखाई, लेकिन उत्पादित गैर खाद्य वस्तुओं और ईंधन व बिजली के दाम बढ़ने का सीधा असर थोक महंगाई दर पर दिखा है। विशेषज्ञ मान रहे हैं कि अगले कुछ महीनों के दौरान दाम में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी रह सकता है। बीते वर्ष दिसंबर में थोक महंगाई दर एक दशमलव दो दो प्रतिशत और उसी वर्ष जनवरी में तीन दशमलव पाँच दो प्रतिशत थी। खाद्य पदार्थों की थोक महंगाई इस वर्ष जनवरी में शून्य से दो दशमलव आठ प्रतिशत नीचे रही। यह ठीक पिछले महीने पहले यानी दिसंबर 2020 में शून्य से एक दशमलव ग्यारह फीसदी नीचे थी। नेक्स्ट न्यूज़ है कि निर्यात में छह फीसदी वृद्धि, व्यापार घाटा हुआ कम। देश का निर्यात इस वर्ष जनवरी में पिछले वर्ष समान अवधि की तुलना में छह दशमलव सोलह फीसदी बढ़कर सत्ताईस दशमलव पैंतालीस अरब डॉलर, करीब एक दशमलव सत्तानवे लाख करोड़ रुपए मूल्य का हो गया। यह लगातार दूसरा माह है जब निर्यात में बढ़ोतरी हुई है। वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक औषधि और इंजीनियरिंग क्षेत्र में निर्यात खासा बढ़ा है। इसमें समीक्षाधीन अवधि में व्यापार घाटा घटकर चौदह दशमलव चौवन अरब डॉलर रहा, जो जनवरी 2020 में पंद्रह दशमलव तीन अरब डॉलर था। इस वर्ष जनवरी में आयात दो फीसदी बढ़कर बयालीस अरब डॉलर रहा। समीक्षाधीन अवधि में औषधि निर्यात सोलह दशमलव चार फीसदी बढ़कर दो अरब डॉलर और इंजीनियरिंग वस्तुओं का निर्यात उन्नीस प्रतिशत मजबूत होकर सात दशमलव चार अरब डॉलर रहा है। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है पाकिस्तान के, पाकिस्तान में दफन होती हिंदू बौद्ध संस्कृति। तो इसमें लिखा गया है कि अपनी मूल संस्कृति पहचान से दूरी बनाकर भारत के प्रति शत्रु भाव रखना ही पाकिस्तान के एक राष्ट्र के रूप में जीवित रहने का कारण है। इसी पर लिखा गया है आर्टिकल और यह आर्टिकल लिखा है वरिष्ठ स्तंभकार बलवीर पुंज द्वारा। दूसरा आर्टिकल है कि सद्गुणों की कामना का पर्व बसंत। बिना राष्ट्रीय हितों को सामने रखे समाज जीवन का संगीत लोक कल्याणकारी नहीं हो सकता। इसी पर लिखा गया आर्टिकल और यह आर्टिकल लिखा है महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति एवं दर्शन शास्त्री प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल द्वारा। हालांकि ये आर्टिकल हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तीसरा आर्टिकल है कि मनमानी पर लगे लगाम। व्हाट्सअप जिस तरीके से अब मनमानी पर उतारू हुआ है उस पर अब लगाम लगाना जरूरी हो गया है। तो पहले आर्टिकल से शुरू करते हैं। पाकिस्तान की शीर्ष अदालत द्वारा निर्देशित आयोग की हिंदू मंदिरों की वस्तु स्थिति पर हाल में एक रिपोर्ट आई, जिसमें जो दुर्भाग्यपूर्ण तथ्यों का प्रकटीकरण हुआ है उससे मैं ना तो अचंभित हूँ और ना ही भारतीय मीडिया के एक वर्ग द्वारा इसकी अपेक्षा पर आश्चर्यचकित हूँ। यह रिपोर्ट इसी कटु सत्य को रेखांकित करता है कि काफिर क्रफू में मजहबी दर्शन के प्रति व्यवस्था में गैर इस्लामी संस्कृति और उसके प्रतीकों के लिए कोई स्थान नहीं है। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित एक सदस्यीय अल्पसंख्यक अधिकार आयोग ने गत पाँच फरवरी को यह विस्तृत रिपोर्ट सौंपी है। इसमें सभी हिंदू मंदिरों के खंडहर में परिवर्तित होने की बात कही गई है। इसमें चकवाल स्थित महाभारतकालीन कटास राज मंदिर भी शामिल है।
फिलहाल पाकिस्तान की कुल आबादी करीब 21 करोड़ है। यदि विभाजन के समय मजहबी जनसंख्या प्रतिशत को आधार बनाए तो आज वहाँ हिंदू सिखों की संख्या तीन से साढ़े तीन करोड़ है आसपास होनी चाहिए थी, लेकिन जो केवल 50 से 60 लाख है। वे भी दो दोयम दर्जे का जीवन जीने को विवश हैं। आखिर ढाई तीन करोड़ हिंदू कहाँ गए? सच तो यह है कि पाकिस्तान में हिंदू सिखों ने या तो मजहबी उत्पीड़न से त्रस्त होकर इस्लाम अपना लिया या पलायन कर लिया। जिसने विरोध किया उसे मार दिया गया। हिंदू सहित जो अन्य अल्पसंख्यक वहां बचे भी हैं वे प्रताड़ना के शिकार हैं। सिंध प्रांत में आए दिन जिहादियों द्वारा गैर मुस्लिम युवतियों का जबरन मतांतरण इसका प्रमाण है। ऐसे में कोई आश्चर्य नहीं कि विभाजन के समय पाकिस्तान में हिंदुओं और सिखों की जो आबादी करीब 15 से 16 प्रतिशत थी वह आज मुश्किल से एक प्रतिशत रह गई है। पाकिस्तान में सात दशकों में से अल्पसंख्यकों का मजहबी शोषण और उनके प्रतीक चिन्हों का दमन जारी है। अपनी मूल हिंदू बौद्ध संस्कृति पहचान के बजाय स्वयं को पश्चिमी एशियाई देश के रूप में परिभाषित करना और हिंदू बहुल खंडित भारत के प्रति शत्रु भाव रखना पाकिस्तान के एक राष्ट्र के रूप में जीवित रहने का कारण है। यह सही है कि पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तानी संविधान सभा में एक पंथ निरपेक्ष पाकिस्तान बनाने की वकालत की थी। यह विचार उस द्विराष्ट्र सिद्धांत के उलट था जो स्वतंत्र अखंड भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था में हिंदुओं के साथ बराबर बैठने से घृणा से सिंचित था। सैयद मोहम्मद लतीफ़ और खान बहादुर की पुस्तक Lahore its history architectural remains and antiques को मैंने बतौर राज्यसभा सदस्य 2003 में अपने आधिकारिक पाक दौरे पर लाहौर से खरीदी थी। इसमें लाहौर के कई ऐतिहासिक शिवालयों, मंदिरों और गुरुद्वारों का विस्तार से वर्णन है। जब मैं लाहौर के प्रसिद्ध रेस्टोरेंट कक्कू डेन पहुंचा तब वहां जगह जगह हिंदू देवी देवताओं की खंडित मूर्तियां और मंदिर अवशेषों ने मुझे झकझोर दिया। पाकिस्तान में गैर इस्लामिक प्रतीकों और शेष हिंदू सिखों की दुर्गति इसलिए है क्योंकि वहां का इकोसिस्टम बहुलतावाद और पंथ निरपेक्ष जैसे जीवन मूल्यों को अस्वीकार करता है। नेक्स्ट आर्टिकल है, वसंत को ऋतुराज कहते हैं। ऋतुराज का अर्थ ही जिसमें सब कुछ सुशोभित हो। प्रकृति अपने जीवन चक्र में यौनावस्था में होती है। महाकवि कालिदास ऋतु संहार में इसे विवेचित करते हुए एक ऐसे वातावरण को प्रस्तुत करते हैं जिसमें आम बुराया है। आज जब मनुष्य उत, उत्पादकता की होड़ में संवेदना को की तिलांजलि दे रहा है, तब उद्यान में मंजरी आम की हो या कटहल की, उसका सुवासित होना महत्वपूर्ण नहीं रहा। फलवान होना महत्वपूर्ण है, ऐसी मान्यता विकसित हो गई है। सर्वत्र सिर्फ और सिर्फ अधिक उत्पादन का वातावरण बना हुआ है। बसंत पंचमी को लेकर ढेरों कथाएं हैं। गुरु गोविंद सिंह का विवाह आज के ही दिन हुआ था। उस विवाह की परिणति एक ऐसे परिवार की निर्मित के रूप में हुई जिसने सब, जिसमें सबने अधर्म, अनाचार, अत्याचार के विरुद्ध अपने को बलि चढ़, पर चढ़ा दिया। नामधारी संप्रदाय के सदगुरु राम सिंह कुक्का का जन्म बसंत पंचमी को ही हुआ था। उन्होंने भारत को अंग्रेजी शासन से मुक्ति दिलाने के लिए स्वदेशी और बहिष्कार जैसे महान हथियार दिए। कान्यकुब्ज भोज का जन्म भी आज के ही दिन हुआ था। उन्होंने उन्होंने शास्त्रार्थ की एक ऐसी स्वस्थ परंपरा निर्मित की जिसका अनुकरण भारतीय ज्ञान परंपरा में निरंतरता के साथ हो रहा है। शास्त्रार्थ के, शास्त्रार्थ है, प्रश्न है, उत्तर है, फिर प्रश्न है, फिर उत्तर है। विविध स्वर जब समन्वित होते हैं, साथ आते हैं, तभी संगीत बनता है। समाज जीवन का संगीत भी इसमें अलग नहीं हो सकता। समाज जीवन का संगीत बिना राष्ट्रीय हितों को सामने रखे हुए स्वर स्वरहितकारी और लोक कल्याणकारी नहीं हो सकता। नेक्स्ट आर्टिकल है मनमानी पर लगे लगाम। व्हाट्सएप की निजता संबंधी नीति पर उसे और उसके स्वामित्व वाली कंपनी फेसबुक को नोटिस जारी कर सुप्रीम कोर्ट ने यही संकेत दिया है कि ये कंपनियां निजता की रक्षा को लेकर सतर्क नहीं हैं। यह संकेत उसकी इस टिप्पणी से भी मिलता है कि आप होंगे ट्रिलियन डॉलर कंपनी के मालिक, लेकिन निजता उससे भी बड़ी है। व्हाट्सएप निजता की रक्षा के मामले में किस कदर लापरवाह है, इसका पता इससे चलता है कि यदि भारत में यूरोप की तरह कानून बन जाए तो वह भी सतर्कता का परिचय देगा। इसका मतलब है कि कानून के अभाव में वह निजता की परवाह नहीं करेगा। ऐसे जवाब उसके मनमाने रवैये को ही प्रकट करते हैं। इस तरह की मनमानी का परिचय अन्य इंटरनेट आधारित प्लेटफॉर्म भी दे रहे हैं। इसी कारण चंद दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट ने हिंसा और बैर भाव बढ़ाने वाली फर्जी खबरें फैलाने एवं फर्जी अकाउंट तैयार करने की सुविधा देने की शिकायत पर ट्विटर को नोटिस जारी किया है। नेक्स्ट पेज है स्पोर्ट्स पेज। स्पोर्ट्स पेज में एक न्यूज़ है कि निशानेबाजी विश्व कप में भाग नहीं लेगा भारत। भारतीय टीम दक्षिण कोरिया में चौदह दिन के क्वारंटाइन नियम के कारण अप्रैल में चांगवोन में होने वाले आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्व कप में भाग नहीं लेगा। अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी महासंघ द्वारा मान्यता प्राप्त टूर्नामेंट 16 से 27 अप्रैल के बीच होना है। भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अलावा के आला अधिकारियों ने बताया कि हमारे निशानेबाज इस टूर्नामेंट में नहीं खेलेंगे क्योंकि दो सप्ताह का क्वारंटाइन पूरा करना होगा। इसके मायने हैं कि वे इस दौरान अभ्यास नहीं कर सकेंगे। उस दौरान इस टूर्नामेंट में राइफल, पिस्टल और शॉर्ट निशानेबाज भाग लेंगे। भारत में भी 18 से 29 मार्च तक करणी सिंह निशानेबाजी रेंज पर संयुक्त विश्व कप होना है। तो ये आज का यानी 16 फरवरी 2021 का DainikJagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।